नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे से होंगे और पढ़ाई लिखाई ज़ोरों शोरों से आप लोगों की चल रही होगी। हम लोग पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे? हम लोग का चैप्टर था किं तर्तुं जानाति भवान। ये वाला चैप्टर हम लोग का कंप्लीट हो चुका था और हम लोग इसका अभ्यास भी कर चुके थे। आज जो हम लोग को करना था वो था अनुवाद, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण था, इस वजह से हमने इसको अलग रखा है, क्योंकि वैसे तो आ, वैसे तो जो है आपको जो अलग से ट्रांसलेशन होता है, जैसे कि इंग्लिश में ट्रांसलेशन होता है, तो उस ट्रांसलेशन में थोड़ा सा टफ पड़ता है आपको। पहले आपको सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट, हाँ, फिर अदर वर्ड्स वगैरह ऐसे रखने पड़ते हैं। लेकिन अनु ट्रांसलेशन इसमें अनुवाद में तो ऐसा नहीं होता है। अनुवाद में तो सीधा सीधा करते हैं, बस आपको आपका जो कारक है, हाँ, और शब्द शब्दों की विभक्ति, वचन, कारक और प्रत्यय पे ध्यान देना पड़ता है, और कौन सा लकार है इस पे ध्यान देना पड़ता है, और सीधे सीधे वाक्यों में लिखना होता है। तो बच्चों इतने ज़्यादा टफ नहीं है और हम लोग शुरू करते हैं। पहले हिंदी भाषाएं अनुवादम कुरुत। तो हमने बताया था आपको कि हिंदी भाषा में अनुवादम कुरुत, ये कुरुत क्या है? ये लोट लकार है, ठीक है। कुरुत क्या है? लोट लकार है। अनुवाद करिए, अनुवाद करिए या करो, ठीक है। अब ये देखिए, किम त्वया संस्कृत भाषा पठिता। किम, किम मीन्स क्या, त्वया तुमने या तुम्हारे द्वारा, संस्कृत भाषा, संस्कृत भाषा पठिता पढ़ी। यदि आप लिखेंगे तुम्हारे द्वारा तो पढ़ी गई, और यदि आप लिखा तुमने तो पढ़ी। क्या तुमने संस्कृत भाषा पढ़ी? जीवनस्य, जीवनस्य आ गया ना हमारा ये ट्रिक, आदर्श और यह, यानी कि क्या हो गया? हो गया षष्ठी विभक्ति एक वचन संबंध कारक। और क्या है चिन्ह, क्या है? का, की, के, यही तो लगता है। तो हो जाएगा आपका जीव, आ, हम लोग क्या पढ़ते हैं? हाँ, जीवनस्य त्रयो भाग अपार्था। जीवन के आया ना के, जीवन के त्रयो भाग, तीन भाग को व्यर्थ हो गए, तीन भाग व्यर्थ हो गए। अपार्था मतलब व्यर्थ होना, हो गए। प्राध्यापकः नावम आरूढ़ः। प्राध्यापक मतलब प्रधानाचार्य, ठीक। यहाँ पे आप प्रधानाचार्य भी लिख सकते हैं। प्रधानाचार्य नावम आरूढ़, नाव पर बैठ गया, ठीक। भवान खलु जल मध्ये विहरतु। भवान खलु, भवान मीन्स आप, खलु जल मध्ये, खलु मीन्स निश्चय ही, आप जल में निश्चय ही या अवश्य, जल मध्य जल के मध्य में, जल जल में या जल के मध्य में, विहर्तुम तैर, विहर्तु तैरते रहें। क्या है? विहर्तु, विहर्तुम नहीं है, विहर्तु तैरते रहें, आप जल में अवश्य तैरते रहें। ठीक है, आप जल में अवश्य तैरते रहें। अब ये देखिए, अब ये आ रहा है आपका संस्कृत भाषायाम, संस्कृत भाषायाम अनुवादम कुरुत। अब संस्कृत भाषा में आपको क्या करना है? अनुवाद करना है। संस्कृत भाषा में अनुवाद करिए। वह पढ़ने के लिए आता है। वह मतलब क्या होता है? सह। पढ़ने के लिए आ गया ना के लिए, तो अब लगेगा प्रत्यय, पठ में लगेगा प्रत्यय, तुमुल प्रत्यय। पठ में, पठ में लगा आपका प्लट, पठ प्लस तुमुन प्रत्यय। तो क्या बचा? तुम का बस, तुमुन का बचता है तुम, पठितुम। सह पठितुम आगच्छति, सह पठितुम आगच्छति। आगच्छति मतलब आता है और गच्छति मतलब जाता है। क्या तुम सब तैरना जानते हो? तो क्या मतलब क्या कहेंगे? किम, किम मीन्स क्या, तुम, तुम मीन्स तुम सब है, तुम सब, तुम सब। तो आप बच्चों जानते हैं ना, तुम सब मध्यम पुरुष में आता है। क्या आता है? त्वम, एक मिनट, मध्यम पुरुष में क्या आता है? त्वम, युवाम और यूयम। त्वम युवाम यूयम, ये हो गया आपका एक वचन, ये हो गया द्विवचन और ये यूयम हो गया आपका बहुवचन। ठीक है, यूयम, तुम मतलब तुम, युवाम मतलब तुम दोनों और यूयम मतलब होता है तुम सब। ठीक है, तो तुम सब, तुम सब तैरना जानते हो, तो किम यूयम सर्वे हटा दीजिए बच्चों, तुम सब का मतलब ही होता है यूयम, तो ये सर्वे काट दीजिए आप। और किम यूयम तर तुम, जानीथ। ठीक है? क्या तुम प्रतिदिन खेलते हो? क्या, किम, तुम तुमको क्या बोलेंगे? त्वम, तुम प्रतिदिन, प्रतिदिनम खेलते हो तो खेलने का क्या बनेगा? अब ये तुम के अनुसार ही हम क्रिया बनाते हैं तो तुमको बोलते हैं त्वम तो खेलने को तो खेलने क्या बन जाएगा? खेलसी। अब जैसे आप मध्यम पुरुष में बोलते हैं ना, जो आपका मध्यम पुरुष रहेगा, जो आपका जिस पुरुष में आपकी कर्ता रहती है, उसी पुरुष का आपकी क्रिया भी होगी, ठीक है? अब ये देखिए तुम है, तुम हो गया मध्यम पुरुष एक वचन का क्या होता है? त्वम, ठीक है? तो क्रिया भी मध्यम पुरुष एक वचन की होगी होगी ना? अब खेल का बनाएंगे तो खेलती, खेलता, खेलंती, खेलसी, क्या आ जाएगा? खेलसी, खेलथा, खेलत, तो खेलसी। किम त्वं प्रतिदिनं खेलसी? किम त्वं प्रतिदिनं, हम दोनों घूमने के लिए नदी के किनारे जाते हैं। तो हम दोनों घूमने के लिए कहाँ जाते हैं? नदी के किनारे जाते हैं। तो हम दोनों को क्या बोलते हैं? हम्म? हम दोनों। तो जैसे तुम का आपने बनाया ना, वो मध्यम पुरुष था। अब ये आता है उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष में होता है अहम, आवाम, वयम। ठीक है, अहम, आवाम, वयम। अहम हो गया एक वचन, आवाम हो गया द्विवचन और वयम हो गया बहुवचन। तो अहम मतलब मैं, आवाम मतलब होता है क्या? हम दोनों, और वयम मतलब होता है हम सब। ठीक है, तो अब ये देखिए, तो हम दोनों के लिए क्या आया? आवाम, घूमने के लिए। अब बच्चों ये जो दिया हुआ है अमंतुम, ये जो अमंतुम दिया हुआ है ना, इसके स्थान को आप कट कर दीजिए। अमंतुम को कट करके आप लिखेंगे क्या? ये जो अमंतुम है ना, इसको कट कर दीजिए और आप क्या लिखेंगे? विहर्तुम। क्या लिखेंगे बच्चों? विहर्तुम, घूमने के लिए। हम्म, घूमने के लिए। अमंतुम के स्थान पे आप लिखेंगे विहर्तुम। ये पेन नहीं चल रहा है, विहर्तुम।
ठीक है, यहाँ पे लगा दीजिए बिंदी, विहर्तुम, ठीक, ये आप अमंतुम कट कर दीजिए। आवाम विहर्तुम नदी तीरे, नदी के किनारे पर, गच्छावह। अब हम दोनों के साथ क्या लगेगा? गच्छावह लगेगा। जैसे हमने अभी बताया आपको, जो आपका जिस पुरुष में आपकी कर्ता होगी उसी पुरुष और वचन में आपकी क्रिया भी होगी। तो आवाम हम दोनों हैं, तो ये उत्तम पुरुष, ये आवाम जो है आपका, ये उत्तम पुरुष द्विवचन, उत्तम पुरुष द्विवचन का है आवाम ना, ये उत्तम पुरुष और द्विवचन है आवाम। हाँ, तो आपकी जो आ, क्रिया है कि किनारे जाते हैं, जाने की क्रिया क्या होगी? उत्तम पुरुष द्विवचन की होगी। तो क्या हो जाएगा? गच्छ, गच्छ धातु का बनाइए, पठति पठतः पठन्ति प्रथम पुरुष, पठसि पठतः पठत, ये हो गया आपका मध्यम पुरुष। पठामि पठाव, पठामि पठावः पठामः, ये हो गया आपका मद उत्तम पुरुष। ठीक है, तो अब द्वितीय में क्या आया? गच्छावः। उत्तम पुरुष द्विवचन में क्या आया? गच्छावः। आवाम विहर्तुम, आवाम विहर्तुम गच्छावः। ठीक है, अमंतुम को ये हटा करके विहर्तुम आप लिख दीजिएगा, आवाम विहर्तुम नदी तीरे गच्छावः। तो बच्चों ये आपका ट्रांसलेशन ख़त्म हो गया, अनुवाद ख़त्म हो गया। अब हम लोग जो अगला वीडियो देखेंगे वो ना आपका नेक्स्ट चैप्टर होगा सुभाषितानी। ठीक है, बहुत ही अच्छा चैप्टर है वो और बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, तो आप उस क्लास में ज़रूर आइएगा, ज़रूर बनिएगा। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।